भारत माता की, मोदी सरकार की, मोदी सरकार की, योगी सरकार की, योगी सरकार की जय। भारत।
कह रहे थे अब तो हम लौट के आएँगे नहीं, बच्चों को लेकर के तुम अपना जीवन पार करना, अब हम आ नहीं पाएँगे। ये कह के उन वो भी रोने लगे, हम भी रोने लगे।
इंडिया के हमारे हमसे इनसे क्या रिश्ता है जो हमको यहाँ लेने आए हैं। और मतलब पानी, बोतल का पानी सब पिलाना चालू कर दिए। इसके बाद बोले बिल्कुल रिलैक्स हो जाओ, हम आ गए हैं। ऐसे मतलब साहस दे रहे थे, ऐसे खड़ी। अरे मेरे भारत में ऐसे ही वीर आते हैं, मेरी सो रही जनता को जगा जाते हैं, मरते वक्त तक गीत यही गाते हैं।
बैठिए आप भी बैठिए। वाह क्या बात है।
अरे देश आजाद रहे हम तो चले जाते हैं।
वाह वाह। तो अभी हमारे साथ राजेश सिंह जी हैं जो sudan में फंसे हुए थे, अब घर वापस आ गए हैं। तो इनके अंदर कलाकारी भी बहुत है, तो हम चाहेंगे कुछ दर्शकों को सुनाइएगा आप।
भैया हमारे पिताजी बड़े भारी शायर थे, वो एक क्रांतिकारी कव्वाली लिखे हैं, आज हमको याद आ गई। और ये भरोसा तो हम नहीं कर सकते क्योंकि हम दूसरे देश में थे, लेकिन सुना रहा हूँ कि लंदन वाले किया है भला काम नहीं, लंदन वाले किया है भला काम नहीं, अरे तुझे भंगी न बनाया तो मेरा नाम नहीं, तुझे भंगी न बनाया तो मेरा नाम नहीं।
क्या बात है। वाह वाह।
अरे मेरे भारत में ऐसे ही वीर आते हैं, मेरी सो रही जनता को जगा जाते हैं, मरते वक्त तक गीत यही गाते हैं।
बैठिए आप भी बैठिए बैठिए। वाह क्या बात है।
अरे देश आजाद रहे हम तो चले जाते हैं, देश आजाद रहे हम तो चले जाते हैं।
वाह वाह।
साथियों ये हिंदुस्तान है। अरे भगत सिंह झूल गए किए हैं प्रणाम नहीं, भगत सिंह झूल गए किए हैं प्रणाम नहीं, तुझे भंगी न बनाया तो मेरा नाम नहीं, तुझे भंगी न बनाया तो मेरा नाम नहीं। लंदन वाले किया है भला काम नहीं, अरे sudan वालों किया है भला काम नहीं, तुझे भंगी न बनाया तो मेरा नाम नहीं, तुझे भंगी न बनाया तो मेरा नाम नहीं। जब
आ, आपके अंदर देशभक्ति वाला जज्बा एकदम कूट कूट के भरा है।
भाई साहब जज्बा जज्बा कहा था कि अगर थोड़ा सा ट्रेनिंग हमारी भारत सरकार दे दे तो sudan खत्म करके आता है यहाँ। हकीकत बता रहा हूँ, बेशक भूखा मर जाता लेकिन अपने भाइयों के लिए हाँ sudan खत्म कर देता पूरा, तब उसको हम नहीं देखते।
हाँ हाँ हाँ
मतलब ये राजपूतों का यही ये वो होता है, इसी इसीलिए तो राजपूत बटालियन बनाई गई थी, हमारी सरकार बनाई थी कि ये रणधेरी बाजा जब बजता था जिनका खून जो है गर्म होता था।
हाँ हाँ हाँ
हाँ कभी कभी ये उछाल होता था कि अगर गवर्नमेंट हम लोगों को ऐसा कुछ दे दे कि ख़त्म कर दो sudan को, तो साले के बेशक ख़त्म हो जाएंगे तो ख़त्म ही कर देते।
हम्म, हाँ हाँ।
हाँ ये ये भावना आती थी, लेकिन अब क्या बताएं।
मतलब आप जब वहाँ अंदर रहते थे रूम में, एक तरफ तो रोते थे, दूसरी तरफ चाहते थे कि सरकार ने आज हमको ट्रेनिंग दिया होता तो आज उड़ा दिए होते सबको।
बिल्कुल बिल्कुल, अगर इतना ट्रेनिंग, ट्रेनिंग सरकार दे, दे होती और हथियार दे, दे देती ना, तो भाई साहब जितने हम इंडियन थे वहाँ फोर्स को हम, हम लोग अलग करके खड़ा कराते कि आप लोग देखिए, केवल हेल्प कीजिए, आप औजार दीजिए और इनको सालों हमको ख़त्म करने दीजिए।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ, sudan वाले खत्म कर देते जो लोग युद्ध कर रहे थे।
बिल्कुल बिल्कुल साफ करके वहाँ इंडिया बना देते।
हाँ, sudan में।
बिल्कुल बिल्कुल sudan में इंडिया हो जाता भाई साहब। ये है क्या वो, वो कुछ नहीं है।
हाँ,
एक हमारे भारत माता की, मोदी सरकार की, मोदी सरकार की, योगी सरकार की, योगी सरकार की जय भारत।
लगाइए एक बार जयकारा। जय जय। क्या बात है। अगर पाकिस्तान के लिए करे कोई तब?
पाकिस्तान खड़े कोई तो ब-, ज-, जैसे कोई गोली के मंजर हम देखे रहे हैं, झुंड बनाए के कुल जाए के उड़ाए रहे ना एयरपोर्ट के, वही हिसाब से इंडिया वाले से झुंड बने के पाकिस्तान के इकट्ठा कर ले, ऐसे बटोर ले हैं।
हाँ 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 हाँ। <laughs> मतलब पाकिस्तान को उड़ावे प्लान ही बनी।
प्लान, प्लान बनवे वाली बात है ना बा।
हाँ
प्ल-, पाकिस्तान में जितना पूरी जनसंख्या बा वहाँ हमारे इंडिया को उतना लड़ाकू हैं, और उतना लड़ाकू हैं और तो बातें छोड़ देवन हमारे सब मतलब लल्लू पंजू गैरू बाटन।
हाँ
हाँ, पाकिस्तान का मतलब है का कुछ ना है
हाँ तो हम
तो कुल सुनाओ ना भैया।
हाँ
गारी गवारा बियाहे का रामायण का भजन कीर्तन छलिया बड़ा नंबर वन हो भैया। छल हाँ छलियो वाला गाना गाओ ना।
हाँ <laughs> क्या बात है।
भैया। अभी तो गुटखा उटका खा के गला थोड़ा वो हो गया है, नहीं तो एक एक औरत आ करके माला पहनाई है मेरे को।
हाँ हाँ हाँ,
हाँ,
उहे तो छलिया
आपकी औरत कभी पहनाई ही नहीं।
ये का पहनाई है?
हमारे सामान में भैया पहनावा तो हमका पहनाई।
कभी कभी ये देखिए कि लक्ष्मी जो है भगवान विष्णु का पैर पकड़ करके कहीं भी आप देखेंगे, आज के युग में कोई औरत है कभी कभी गोड़ दबाए कहे, दवाई खा लिया का गोड़ दबाए।
हाँ हाँ
और आज के औरतों का ये वो है क-, और जो औरत शिक्षित हैं वो कहती हैं कि पत्नी का स्थान कभी भी चरणों में होता ही है, पत-, पति के चरणों में पत्नी का स्थान
हम्म, हम्म।
तू भजन गावा भजन कीर्तन गाए दा हो गया।
होता है।
अब समय बदल रहा है। <laughs>
वो समय बदलने वाली बात छोड़ दीजिए, जो एक कल्चर होता है, एक कल्चर होता है, जो कल्चर हम देखे भाई साहब सऊदी में, वो कल्चर शायद हमारे इंडिया तक अभी तक नहीं पहुंच पाया।
क्या है, क्या है सऊदी में क्या है?
भाई साहब जब हम वहाँ पहुँचे हैं, वहाँ के जितने भी मेजर से लेकर के जितने भी उच्च अधिकारी थे, लाइन लगा के खड़े हैं।
हम्म
एक लड़की फूल लेके खड़ी है, एक लड़की चॉकलेट लेके खड़ी है। हम्म, अब वहाँ सब हाथ मिलाते और लेके गए अपने केबिन में बैठाए।
हम्म
वहाँ जो मेजर साहब थे उन अपना अलग बैठे, सबको सांत्वना दिए और ठंडा है, पानी है, ये है, वो है,
इनको भी फूल मिला रखे हैं दो।
हम्म।
हाँ।
फूल फूल ले आओ, फूल, फूल ले आओ, जरा दिखाओ, फूल, फूल ले आओ।
फूल लाइए, फूल लाइए, दिखाइए।
हैं, वो चीज़ हम कह रहे थे। ये मानवता आ, ये ज़िंदगी है। आज हम वहाँ sudan से नहीं आए होते तो आप लोग कैसे आते हमसे मिलने के लिए।
सही बात।
ये मानवता इसको कहा जाता है। मानवता हर आदमी के अंदर होना चाहिए कि मानवता क्या चीज़ है, ये है।
तो गनवा का सुना दीजिए।
अरे मनहारी का भेष बनाया, श्याम चूड़ी बेचने आया, मनहारी का भेष बनाया, श्याम चूड़ी बेचने आया। ओ चूड़ी लाल नहीं पनु, चूड़ी हरी नहीं पनु, चूड़ी लाल नहीं पनु, चूड़ी हरी नहीं पनु, मुझे श्याम रंग है भाया, श्याम चूड़ी बेचने आया। भाई साहब गाना ये ये है भाई साहब, ये सऊदिया का है और ये दिल्ली का है।
ये दिल्ली में मिला था ये? अच्छा। अच्छा, पहले सऊदिया उतरे थे?
हाँ, पहले सऊदिया में ये फूल मिला है।
वो जो जद्दा है, जद्दा में उतरे थे।
हाँ, जद्दा, जद्दा में, हाँ, ये जद्दा में ये फूल मिला है, ये मिला है दिल्ली में।
हम्म। ये मतलब सऊदिया से आपको फूल मिला और लड़कियां हाथ मिलाई थी।
हाँ, लड़कियां से लेकर के मेजर तक सब, उनका मतलब इनका वो इतने खुश थे हम लोगों को वहाँ जाने पे कि हाँ कि वो बेचारे वापस आ रहे हैं।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
वही चीज़ हम ये कह रहे हैं कि उनका संस्कार हमको इतना अच्छा लगा, अब हम क्या बताएं। या हमारे मोदी सरकार इतना उनको एक्टिव कर रखे हैं, इतना वो कर रखे हैं कि हम इंडियन को इतना वो स्वागत कर रहे हैं।
हाँ।
ये हमारे सरकार का देन है। जो हम लोग या गांव वाले या देश वाले कहते नहीं है, अरे वो तो उड़ता रहता है हरदम, वो तो देश में रहता ही नहीं है, वो तो कुछ करता, अरे कुछ क-, जब घर में बैठे रहेगा तो आदमी क्या करेगा, बाहर निकलेगा तभी। आज मंजर जो सुन रहे हैं, अगर हम sudan में नहीं रहते तो मंजर सुनते आप?
हम्म। नहीं।
तो जब बाहर आप निकलोगे, वहाँ का हर चीज़ देखोगे, तभी तो हर चीज़ का पता चलेगा क्या है क्या नहीं है।
ये फूल सऊदिया से है, ये अपने इंडिया का है।